महा मंगल सूत्र बारा, तेरा और चौधे 12, 13 and 14 महा मंगल सूत्र या मंगल सूत्र वही मंगल सूत्र जो भारत में अधितर औरतें अपने गले में पैंती हैं और ताले मुती सजाती हैं ये शायद ही किसी को पता हो कि ये जो मंगल सूत्र हैं ये भगवान बुद्ध की 38 बातें हैं जिनको मंगल बातें बोलते हैं महा मंगल बोलते हैं रो महा मंगल सूत्र बोलते हैं सुत्र माने बाद में धागा भी बोला गया धागे को वैसे तंतु बोलते हैं और जो माला होती है उसको माला गुणे बोलते हैं माला गुणे का मतलब है माला में प्रोया हुआ तो यहां जो यह महामंगर सुत्र हैं यह बारा तेरा चौदा है बाकी 11 तक मैं पहले आपको बता चुका हूँ यह वो बाते हैं जिनसे आपका मंगल होता है आपके बच्चे की उम्र लंबी होती है आपके पती की उम्र लंबी होती है आपके माबाप की आपके साससुर की आपकी नंद की नंदोई की जेट की जेटानी की सबी रिस्दारों की अब पूरे भारत की उम्र लंबी होती है इसलिए ये 38 सूत्र जो बाते हैं इनको जीवन में जरूर अपनाएए जीवन में अपनाएंगे तभी फायदा होगा गले में लटकाएंगे कोई फायदा नहीं होगा तो बारवे नंबर का जो सूत है वो इस तरह से है माता पितू उपठानंग माता माने मदर होगी पितू माने पिता हो गया फादर हो गया और उपठ्ठानंग का मतलब है उपठ्ठान जो बोलते हैं वो बोलते हैं सेवा को यानि माता पुता की सेवा करें जो भगवान बुद्ध की सेवा करते थे वो थे आनंद आनंद को उपठ्ठानंग बोलते थे उपठ्ठानंग पाली के अंदर और संस्कायद भाजा में उपस्थानक बोलते थे उपस्थानक तो उपस्थानक का मतब है जो सेवा करता है उपस्थानक पाली के अंदर हो गया और उपस्थानन हो गया सेवा को तो मावाप की सेवा करनी चाहिए मावाप की सेवा क्यों करनी चाहिए एक तो माबाप ने आपको physical body दी है यानि जो ये सरीर में जितने भी गुण मिलते हैं आपका चाहे रंग है चाहे नाख है या कान है या कद और काटी है या जो आपका चाल चलन हाव भाव है ये सारा का सारा माबाप से physical हमें गुण सूत्रों से मिलता है ये एक natural और प्राकर्तिक process है मन हमारा बाहर से आता है हमारा अपना ही होता है क्योंकि जैसे काम हम इस जीवन में करते हैं अगले जीवन में जैसा भी मन मिले जरूरी नहीं है कि मनुस्य का सरीर मिले हो सकता है किसी और प्राणी का मिल जाये अगर मन साथ जाएगा यानि कि हमारे करम साथ जाएगे वो हमारे अपने होते हैं तो मावाप की सेवा इसलिए करनी चाहिए क्योंकि मावाप ने अपनी जुम्मेदारी निभाई है मावाप ने आपको पैदा किया आपको खाना दिया पानी दिया शिक्षा दिया आपकी सुर जाते हैं और अपने बच्चे को भचाते हैं उनसे ज़्यादा सेकोर्टि गाड़ उनसे ज़्यादा सुरक्षा उनसे ज़्यादा भरोसा दुनिया में कोई भी अन्य नहीं दे सकता चुकि आपको भी माबाब बनना है तो जैसा करम आप अपने घर में करेंगे जैसी सेवा आप अपने घर में करेंगे आपके बच्चे हू बे हू वैसा ही सीखेंगे अगर आप अपने मावाब की सेवा करेंगे तो आपके बच्चों का ये भाव मन में अपने आप आएगा कि हमारे मावाब की अपने मावाब की हमारे मावाब ने बहुत सेवा की थी तो किसी से कहने की आवशकता नहीं पड़ेगी और वो मरते दन तक आपकी सेवा करेंगे अगर आपने अपने माबाप की सेवा नहीं की तो आप ये मान के चलना कि आपकी भी सेवा करने वाला कोई होगा नहीं कोई बच्चा आपकी सेवा नहीं करेगा कोई बच्चा सर्मा हजुरी में कर दे कि सामाजिक कल्चर है तो अलग बात है इसलिए माबाप की सेवा जो करता है और सुखी रहता है उसके मन में एक संतोस रहता है कि अपने पालने वाले अपने पैदा करने वाले की निये मैंने अपने आखरी मिनट तक भी उनका सयोग किया उनकी सहायता की, उनके साथ रहा उनको मैंने कभी अकिला नहीं छोड़ा उनको अकिला होने का एसास नहीं दिलाया उनके बूडे होने का एसास नहीं दिलाया और इस सेवा भाव से मन में बहुत प्रसंत आती है इस प्रतंस योग प्रसंत आती है उससे आपकी बच्चे बहुत अच्छी सीख लेते हैं और बच्चे भी आपकी रेस्पेट करते हैं घर में एक शांती का एक मधुर वातरमड बना रहता है जो की सुख रसंती और आनद लेके आता है इसलिए मावाप की सेवा करें तेरे में नंबर का है पुत्दारस से संग हो पुत्दारस से संग हो पुत्दारस माने तो पुत्र होता है और दारस से का मतलब होता है दार माने होता है इत्थी या इस्त्री या पत्नी आपने एक गाली सुनी होगी प्राने समय में दारी के मांजा रही तो तो छोड़न बना ये धर इस्टन जो भारत है या जो नौर्थ भारत है उसमें बहुत चलती है दारी के कहां जा रहो है दारी के तो बताओं का ये दारी के सब्द है और दारी के साथ में गाली भी लगती है दारी चोद के ऐसा भी बोला जाता है ये गाली बाद में बनी मगर इससे भी जादा एक सब्द चलता है दराती दराती जो बनता है वो दारती से बनता है दारती का मतलब है काटता है जो उसे फोरता है काटता है उसे दराती बना है यहां दार से कोई मतलब नहीं है क्योंकि दार अलग है दराती अलग है मगर दार का जो अर्थ है वो इस्तरी है और जो दारी का है उसका जो मतलब है वो है बेटी से और दारा का मतलब है पुत्र से, यानि दार, दारा और दारी का, दारा को दारक भी बोलते हैं, यानि दारक माने हो गया पुत्र और दारी का माने हो गया लड़की और दार माने हो गया इस्त्री, एक आपने देखा होगा कि गौतम बद्ध का एक गौतम बद्ध एक उससव आ आकर्ती बनाए जाती है जो ऐसा लगता है जैसे किसी मनुसे क्या खर्ती है और उसमें बहुत सारे चीज़े लगती है उसके साथ में एक गाना गाया जाता है यो लोगीद है तेरी तो दारी मारू लो कटी तो नौमन कजरा रे हरे यह पूरा अगर लोगीत आपके पास किसी पास है तो आप मुझे भेज दें अगर आप पुरा लोगीत भेज देंगे तो मैं इसके वारे में आपको बता दूँगा तो ये जो लोगीत आता है तेरी तो दारी मारूं लोकेटी ये बहुत फेमस है बच्पन में इसको गाते थे हमने भी देखा है गाते हुए हम भी साज जाय करते थे अब छोटे थे आज तक भी मैं उसका मतलब ढून रहा हूँ अगर सैक्षर किसी पास वो भेज देंगा तो मैं उसका मतलब पाली में बता दूँगा ये पाली का लोगीत है क्योंकि इसमें दार सब्दा आता है दारी का सब्दा आता है और ये पाली के सद्ध है तो यहाँ जो दारस्य का मतलब है दारस्य का मतलब है इस तरी यानि पुत्त का और दारस्य का क्या करना है संगती संग हो करना है, संग हो का मतलब अथित्य करना है, उनका भर्ण पोशन करना है, उनका खाना पीने का इंतियाम करना है, उनका मान सम्मान करना है तो संग हो करना है पुत्दारस से संग हो यानि तेर्मा है जो मंगल सूत है कि अपना जो पुत्र है या पुत्री है और जो अपनी स्त्री है उसका भर्ण पुशन करना है उनका आदर करना है, उनका मान सम्मान करना है ये तेर्मा सूत है और जो चौदमा सूत है वो इस प्रकार है अनाकुला चे कम्मंता अनाकुला का मतलब है अनाकुल अनाकुल का मतलब है अनव्याकुल यानि कि व्याकुल ना हो बिना व्याकुल हुए बे व्याकुल हुए जिसमें कोई आकुलता ना हो व्याकुलता ना हो परिशानी ना हो चै माने और कमनता माने ऐसे जीवन के लिए काम करना है या ऐसे काम करें जिसमें व्यकुलता ना हो यानि कि आपको जो आजिविका के लिए जो कमाने के लिए या जो आपको पेशा है या जो आपका रुजगार है आपने वो काम करना है जिसमें व्यकुलता ना रहे वैकुलता किसमे जैसे आपने जैसे सूर काटने का काम किया या जानवर काटने काम किया या भैस काटने काम किया या बखरा काटने काम किया तो अगर आप बखरे को काटेंगे जानवर को काटेंगे तो आपको वैकुलता रहेगी आपने अगर सो लोगों को सराब बाटी या पिलाई या बेची या खरीदी या बनाई या आपने उसको साहता दी या लैल डैसंस दीया या आपने सिस्टम बनाया या दुकाने खोनी सरकारी या गैर सरकारी आप सरकारी पावर में है तो आपने इसकी परमिसन दी गैर सरकारी है तो आप बनाते हैं तो सराब बेचने का, रखने का, पलाने का, उकसाने का यानि उसके एटाइजमेंट में जो काम करते हैं लोग जो उकसाते हैं टीवी में जो काम करते हैं या टीवी में जो कलाका गलास सराप का पैक उठा के गाने गाते हैं या वीडियो में जो गाने गाते हैं जो सराप का बहुत ज़्यादा गुरगान करते हैं तो सभी लोग जो काम करते हैं वो बेचेनी वाला है सराप का परचार करके या नसे का परचार करके कोई भी आदमी चैन वारा काम नहीं कर सकता या कोई ऐसा काम करने जिसमें कहीं कोई युद्ध होने के अर्शंका है या हत्यार बना रहे हैं या बेच रहे हैं या जहर बना रहे हैं या बेच रहे हैं या कोई ऐसा काम करें जो मनुश्चिक निये नुखसान दायक है, मिलावटी सामन बेच रहे हैं, सब्जियों में रंग मिला दिये, या दूद में आपने वो जो आजकल पाउडर आता है कपले दोने का उससे जो बनाते हैं, जैजरिला दूद, या भो बना दिया, डालों में मिलावट करदी, दवाईयों में मिलावट करदी, या आपने नकली सामन बना दिये, या आपने जो आता है उसमें कुछ गर्गर्वलग कर दी, जितने भी काम ऐसे हैं, जो नमबर दो के काम हैं, जिनको करके आप चोरी से करते हैं पहली बात तो जो कहीं छुप करते हैं किसी को बता नहीं सकते और जो पॉब्लिक के लिए खराब है वो आपको बेचे नहीं पैदा करेंगे आपने सामान दुगान पे बेचा नकली सामान रख लिया या आपने ज़्यादा पैसा ले लिया या ज़्यादा मुनाफ़ा कमा लिया या पुराना सामान दे दिया या सड़े हुए फल दे दिये सड़े हुए आपने मेवे दे दिये या सड़ा हुआ रखा हुआ कोई आउट बीमारी से मर जाएगा या व्याकुलता से ही कहीं खतम हो जाएगा कहीं एकजेंड बगरा करके या उसके परिवार में जो उसके बच्चे हैं वो पीछे सारे खराब हो जाएगा ऑशरावी कभाबी जुआरी नसरी सारे बन जाएगे या वेफचारी बन जाएगे अपनी बाप की नहीं सुनेंगे घर में कल्ये होगा यह सारी चीज्ज है व्याकुलता वाला जितना भी धंदा है व्यापसा है वो पैदा करता है ऐतंग मंगल मुद्ळमंग यह मंगलमें उ अपने मंगल सुथ का नाम सुना होगा बड़ी बड़ी इमोशनल पिच्चर आती हैं मंगल सुथ के उपर इस तरी अपनी जान देने को त्यार होती है मगर जब विलिन यानि जो खलनायक होता है अगर वो मंगल सुथ पर हाट डाले तो हीरों को गुस्सा आ जाता है जो महिला मंडित करके मंगल सुथ की डालते हैं ताकि मंगल सुथ बिके और व्यापार चले क्योंकि मंगल सुथ में जो मंके होते हैं यानि कि जो मनी होती हैं काले काले मोती होते हैं वो भी तुलते हैं सुने के साथ में उनका पैसा लगता है तो उसमें अच्छी कमाई जादा होती ह मंगल सुत्र बेसिकली एक गले में पहनने का ऐसा एक अभूशन है एक ऐसा विभूशन है जिसमें काले मन के लगे होते हैं और टेडिशनली तो पीले धागा होना चाहिए अभी सोने में भी वो आता है मैंने बहुत चाना मगर मंगल सुत्र के वारे में आपको इसे ज़्यादा जानकारी कोई देगा नहीं बेसिकली मंगल सुत्र जो है वो पुरसों के और महिलाओं के यानि के जो नर हैं और नारी हैं दौनों के ही पहनने की चीज़ है बच्चे भी पहन सकते हैं बूरे भी पहन सकते हैं सभी पहन सकते हैं क्योंकि मंगल सुत्र बहुत कमाल की चीज़ है उसको पहनना चाहिए और अगर आप उसे पहनते भी नहीं है तो कोई बात नहीं मगर उसे मानना जरूर चाहिए उसकी प्रैक्टिस जरूर करनी चाहिए अगर मंगल सुत को आप मानते नहीं है प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो सच में आपकी जान को खत्रा रहता है चाहिए आप नर है या नारी है या बच्चे है या पुरुस है या कोई भी आप है मंगल सुत का मतलब है जो कल्यान करे यानि मंगल और सुतर यहां बोला जाता है पाली में इसको सुत बोलते हैं यानि कि ऐसे वचन ऐसी बात जो आपका कल्यान करे और अगर महा लगा दें पहले तो महा मंगल सुत हो जाता है यानि कि बड़े कल्यान करने वाले अच्छा करने के लिए सबी के लिए समान हैं सबी के लिए बरावर हैं खाली महिलाव के लिए नहीं है मगर पुरुसों ने इन नियमों पर चलना बंद कर दिया इसलिए पुरुसों ने इसकी महिमा खत्म कर दी और महिलाव को जबर जस्ती दिया गया कि तुम्हें ये मंगर सूत्र मानने प पीले धागे का मतलब है क्योंकि बुद्ध का जो रंग मानते हैं वो भगवा कलर को पीला रंग भी बोल देते हैं भगवा कलर का धागा यानि बुद्ध की बचन है बुद्ध ने बताया है तो मंगल सूत का मतलब है कि 38 वो बात है जो काले लोगों की हैं और जो भगवा ने बताई हैं, इसलिए पीले धागे में हैं, आपको याद रहे हैं, इसलिए उनको 38 मनकों को आप गले में डाले जिए और बीच में एक धम चक डाले जिए, जो बाद में आया, तो आपको याद रहेगा कि ये धम की बात हैं, कल्यान की बात हैं, ये उसका पिर्तीक बना, जब लोगों ने उन बातों पर चलना छोड़ दिया तो खाली tradition रह गया परंपरा रह गई लोग ये तो भूल गए कि वो मंगल क्या थे मंगल सूत क्या थे मंगल बचन क्या थे वो कौन सी कल्यानकारी बात थी वो कौन सी गुड टॉक्स थी गुड थी जो हमें 38 थी 38 थी अपलाई ले आगे वो वहां अपना धंदा करने लगे और उसके हसाब से उनके मंगल सूत बिखने लगे फिर tradition बन गया और फिर मंगल सूत को पती की जीवन से जोड दिया बिसिकली तो पती अगर उन पे चलेगा तो उसका जीवन बचेगा पती अगर नहीं चलेगा तो पती का वो सारे मंगासूत भगवान बुद्ने बताए हैं आप अपने फेस्बुक पे अपने पेज पे अपने टूटर पे या अपने हंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप यूटूब पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है। उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर क्या हम इसको लोड कर देते हैं। बाकी सारी ये पूजी आपकी है। धन्यवाद! बुद्धम्सरिलूं रच्छामेः धम्मंसरिलूं बुद्धम्सरिलूं रच्छामेः धन्यवाद सरिलूं